तो वन पीस का वर्ल्ड डूबने वाला है। एंड ये मैं नहीं, वन पीस का सबसे स्मार्टेस्ट बंदा VEGAPUNK बोल रहा है। एंड ये VEGAPUNK की अनाउंसमेंट की सबसे पहली चीज़ है कि वर्ल्ड डूबने वाला है। बट हमें ये बात लेटेस्ट चैप्टर में पता चली है कि वर्ल्ड डूबने वाला है एंड बाय VEGAPUNK। बट अगर मैं आपको ये कहूँ कि वन पीस के वर्ल्ड में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें पहले से ही पता था कि वर्ल्ड डूबने वाला है, तो आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे लोगों के बारे में, प्रिसाइसली तीन ऐसे लोगों के बारे में जिन्हें पहले से पता था कि ये वर्ल्ड डूबने वाला है, अदर देन VEGAPUNK। तो स्टार्ट करते हैं video without any time waste. तो हम स्टार्ट करते हैं वन पीस के वर्ल्ड के one of the most awaited character जिसे देखने के लिए सब पागल रहते हैं, बट वो सालों में अपना अपीयरेंस एक बार करता है। And yes, you guess it right, I am talking about Shanks. तो आप लोग यही सोच रहे होंगे कि शैंक्स को ये बात कैसे पता हो सकती है। शैंक्स एक एम्परर है एंड शैंक्स के अलावा जितने भी एम्परर रह चुके हैं एंड जितने भी एम्परर है वो सभी बहुत ही ज़्यादा तगड़े तगड़े डेविल फ्रूट ओन करते हैं एंड उन्हें बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल पे यूज़ भी करते हैं। यस, वो हाकी को भी यूज़ करते हैं बहुत तगड़े लेवल पे। हम लूफी का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। लूफी के पास एक गॉड लेवल का डेविल फ्रूट है एंड वो हाकी भी अच्छी खासी यूज़ कर लेता है अभी। बट हमारा शैंक्स वो हाकी का मास्टर है, वो बस अपने कॉन्कर्स हाकी यूज़ करके एक एडमिरल को उसके जगह से पीछे हटा सकता है। बट अगर वो चाहता तो वो कोई भी अच्छा एंड बहुत पावरफुल डेविल फ्रूट खा के खुद की पावर को और भी बढ़ा सकता था एंड वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन सकता था। एंड अगर उसे कोई डेविल फ्रूट पसंद आता तो वो उस बंदे को मार के उसे उसका डेविल फ्रूट छीन भी सकता था। एंड एक टाइम पे उसके पास हिटो हिटो नोमी मॉडल नीका भी था, बट उसने कभी कोई डेविल फ्रूट खाना कंसिडर ही नहीं किया। तो इसके पीछे ये रीजन हो सकता है कि शायद शैंक्स को पता हो कि एक दिन ये वर्ल्ड पानी में डूबने वाला है एंड पूरे वर्ल्ड में सी लेवल बहुत ही ज़्यादा राइज कर जाएगा एंड शायद वैसे वर्ल्ड में कोई भी डेविल फ्रूट यूजर के लिए सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए शायद शैंक्स ने अभी तक कोई भी डेविल फ्रूट नहीं खाया। Then नंबर टू पे आता है शैंक्स का ही master Silvers Rayleigh. And and आप इसके बारे में सोच रहे हो कि उन्हें कैसे पता है कि वर्ल्ड डूबने वाला है, बट सिल्वर रेली एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, बहुत ज़्यादा तगड़ा बंदा है एंड वो हाकी में तो बहुत ही ज़्यादा तगड़े लेवल पे स्ट्रॉन्ग हो चुका है। उसने तीन तीन चार चार एम्पायर्स को ट्रेन कर रखा है एंड वो एंड उसने वन पीस को देख रखा है, तो वो बहुत कुछ जानता है। एंड वो गोल्डी रॉजर का वॉइस कैप्टन भी रह चुका है। बट द रीज़न कि मुझे क्यों लगता है कि वो जानता है, क्योंकि उसके वर्क से। तो अगर आपको याद हो तो टाइम स्किप से पहले साबाओडी पेलिको पे हमें रेली का वर्क दिखाया गया था एंड वो था बबल कोटिंग टेक्निक। एंड ये बहुत ही ज़्यादा प्रिसाइज टेक्निक है एंड इसे सीखने के लिए वर्क लगता है। इस टेक्निक को सब लोग परफॉर्म नहीं कर सकते। तो वाई सिल्वर रेली ने इतने ज़्यादा मेहनत करके इस काम को क्यों सीखा? अगर वो चाहता तो कोई भी नॉर्मल हैवी काम कर सकता था और उसके पास बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ भी है, ऐसा नहीं कि वो बहुत ज़्यादा बूढ़ा हो चुका है तो कुछ काम नहीं कर सकता। भाई उसने एक लिटरली किजारू पीट रखा है तो उसके पास पावर तो है।
उसने इस काम को ही क्यों चुना? शायद ऐसा वर्ल्ड है जहाँ पे वाटर लेवल अभी के मुकाबले और ज़्यादा राइज हो जाए, हर जगह पानी पानी हो, तो वहाँ पे ट्रैवल करने के लिए शायद बबल कोटिंग बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। एंड या शायद ग्रैंड लाइन ग्रैंड लाइन या न्यू वर्ल्ड में जाने के लिए या वहाँ से वापस आने के लिए ये कोटिंग बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। एंड जब वर्ल्ड के वाटर का लेवल इंक्रीज हो चुका हो तब तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। तो शायद सिल्वर्स रेली को भी ये बात पता थी। तो नंबर थ्री पे आते हैं celestial dragons, Imu, five elders, ये सब ये सब जो कि मरीज वॉर में रहते हैं। एंड अगर आपको पता नहीं है तो मरीज वॉर रेड लाइन के ऊपर है एंड वो नॉर्मल सी लेवल से 10 से 11 किलोमीटर ऊपर है। तो इट मीन्स कि शायद उन्हें भी पता था वर्ल्ड सी लेवल राइज होने वाला है, तो इसीलिए शायद उन्होंने कहीं और ना घर बना के रेड लाइन जैसे डेडली जगह पे घर बनाया है, क्योंकि उसके दोनों साइड सीज है, वहाँ से पायरेट आते जाते रहते हैं। बट उन्होंने अपने प्रोटेक्शन का भी काम करके रखा है, बट फिर भी उतना हाइट पे घर बनाना एंड इसका मतलब कि शायद उन्हें कुछ ना कुछ स्टार्टिंग से पता था। एंड मे बी ऐसा भी हो सकता है इस सी लेवल के राइज का रीजन ये सेलेस्टियल ड्रैगन्स ही हो एंड प्रिसाइजली हमारा ईमू। तो शायद इसीलिए इन सबको पता था एंड इन्होंने अपना घर इतना ऊपर बना रखा है। एंड ईमू जितना मिस्टीरियस है, ऐसा बहुत ज़्यादा चांस है कि वही इसके पीछे हो सकता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही था। आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा एंड आपके हिसाब से क्या कोई और बंदा है जिसे इसके बारे में पता हो सकता है कि वर्ल्ड का सी लेवल राइज होने वाला है। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।